नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। उत्तर प्रदेश के उन्नाव के भाजपा एमएलए पंकज गुप्ता का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिस वीडियो में एक किसान नेता सार्वजनिक तौर पर पंकज गुप्ता को थप्पड़ मारते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ इस वीडियो को समाजवादी पार्टी ने अपने Twitter हैंडल के जरिए से शेयर भी किया है। साथ ही साथ समाजवादी पार्टी ने यहां तक कह दिया कि ये थप्पड़ सिर्फ भाजपा एमएलए को नहीं मारा गया है, बल्कि यह थप्पड़ पूरे बीजेपी पार्टी के लिए जड़ा गया है। साथ ही साथ समाजवादी पार्टी ने बीजेपी पे एक बार फिर से हमला करते हुए यहां तक कह दिया कि एक बार यूपी में आचार संहिता लागू होने दीजिए, फिर जब बीजेपी नेता घरों में जाकर, कस्बों में और गांवों में जाकर वोट मांगेंगे, तब लोग उन्हें अपने घरों में घुसने तक नहीं देंगे। ऐसे में पहले आप इस वीडियो को देखिए कि कैसे एक भाजपा एमएलए को बीच मंच पर थप्पड़ मारा गया है।
और आप पंडाल में शामिल हो गए। हमारे पंकज चाचा जी आ गए, टीका बनाकर अपने परिवार में शामिल करें।
बता दें कि उन्नाव सदर से भाजपा विधायक पंकज गुप्ता को एक जनसभा में कथित किसान नेता ने सार्वजनिक रूप से मंच पर आकर थप्पड़ जड़ दिया। इसके बाद मंच पर मौजूद लोग इस किसान को नीचे उतार देते हैं। हालांकि यह किसान नेता कौन है, अभी इसकी पहचान नहीं हो पाई है। उनको थप्पड़ मारने का यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो गया है। समाजवादी पार्टी की ओर से भी इस वीडियो को शेयर किया गया है। उन्नाव सदर से भाजपा विधायक पंकज गुप्ता को आयोजित जनसभा में किसान नेता ने थप्पड़ जड़ दिया। किसान द्वारा मारा गया यह थप्पड़ भाजपा विधायक को नहीं बल्कि यूपी की भाजपा शासित आदित्यनाथ सरकार की कुनीतियों, कुशासन और तानाशाही के मुंह पर जड़ा गया थप्पड़ है, यह कहना है समाजवादी पार्टी का। साथ ही साथ समाजवादी पार्टी मीडिया ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि उन्नाव सदर से भाजपा विधायक पंकज गुप्ता को आयोजित जनसभा में किसान नेता ने सार्वजनिक रूप से ही मंच पर थप्पड़ जड़ दिया। किसान द्वारा मारा गया यह थप्पड़ भाजपा विधायक को नहीं बल्कि यूपी की भाजपा शासित आदित्यनाथ सरकार की कुनीतियों, कुशासन और तानाशाही के मुंह पर जड़ा हुआ थप्पड़ है। समाजवादी पार्टी के मीडिया सेल Twitter से जो ये वीडियो जारी हुआ है वो 21 सेकंड का है। उसमें बीजेपी के उन्नाव सदर से भाजपा विधायक पंकज गुप्ता मंच पर बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। तभी एक हरी और सफेद टोपी लगाकर बुजुर्ग मंच पर आता हुआ दिखता है। उसके हाथ में एक लाठी भी दिखाई दे रही है। जब विधायक पंकज गुप्ता को लगता है कि बुजुर्ग पास आ गए हैं, उसके बाद वो थोड़ा आगे हो जाते हैं। बुजुर्ग इसी दौरान तपाक से उनके चेहरे पर थप्पड़ जड़ देता है।
साथ ही साथ समाजवादी पार्टी मीडिया ने यह भी लिखा है अपनी Twitter के जरिए कि चुनाव आचार संहिता लगने दीजिए, भाजपा के नेता, मंत्री, विधायक, सांसद गांवों कस्बों में वोट मांगने के लिए घुस नहीं पाएंगे। जनता का गुस्सा अंडर करंट की तरह दौड़ रहा है। जनता किस कदर परेशान और गुस्से में है, इसका अंदाजा भी शायद भाजपा के शीर्ष नेता नहीं लगा पा रहे हैं। हैशटैग नहीं चाहिए भाजपा। बता दें कि समाजवादी पार्टी के मीडिया सेल Twitter अकाउंट से इस वीडियो को रीट्वीट भी करते हुए ये उक्त बातें लिखी गई है। जैसे ही भरे मंच पर बीजेपी के एमएलए पंकज गुप्ता को थप्पड़ जड़ा गया, उनका यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो गया। साथ ही साथ समाजवादी पार्टी एक भी मौका नहीं छोड़ रही है बीजेपी पर हमला करने का, और बीजेपी पर हमला करते हुए समाजवादी पार्टी ने यहां तक कह दिया कि ये थप्पड़ सिर्फ BJP MLA पे नहीं बल्कि पूरी की पूरी बीजेपी शासित योगी आदित्यनाथ की सरकार पर है। फिलहाल के लिए इतना ही है। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।